अस्सलाम अलेकूम नमस्कार सस्यकाल वड़काम वैलकाम दोस्तो आरिप असिल फ़ाम में आपका स्वागत है फ्रेंड आज हम एक नए वीडियो के साथ आए जो के फ्रेंड यह वीडियो बनाने का खास मकसद है और प्लीज यह वीडियो को पूरा देखना आपको गर्मी के में मैंने पहले भी एक जानकारी दी ती और अभी भी एक जानकारी में आपको देए रहा हूं गर्मी में मुर्गी या मुर्गा या कबूतर या आपने बक्री को कैसा आप मैनेज कर सके इससे गर्मी उनके बॉडी पर शेरें उनको गर्मी में वो बिमार ना हो तो फ्रेंट इसके पहला तो मैंने आपको दही का उपाई बताया था दही जो के वह भी एक सस्ता एडम और अच्छा एडम था जो कि मैं इस्तेमाल करता हूं बहुत से लोगों का कमेंट्स आ रहा था मेरे को कल से क्या अरी भाई धही हमको मिलती नहीं हमारे इधर पर और जहां मिलती तो काफी लंबा है तो प्रिस उसके इलावा कोई उपाहे गया तो मैं सोचा क्यों ना उनको एक वीडियो और देदूं तो प्रिस जिन्नोंने मुझ को मेडिकल में मिल जाएगा मेडिकल में इसकी कीमत है 19 उरुपया 35 पैसा मतलब आपको 20 उरुपय करीब में एक पॉड़र आता है ठीक है यह एक पॉड़र आप का तक्रीब अपने पाच लिटर या दस लिटर में पूरा मिला सकते हो और अच्छे से मिला कि जैसा कि अभी पानी में डाल के मिलाना बहुत ही बहुत है फाड के टालेना यहां से पराकिट फारणना है और तो उसका हिला कiku दे देदेना कि एम लेक्टर बाड़ से जडो हमसां क सब्सक्राइल करता है और सारी परिशानी देल न करता है वैसी ही यह सेम बाडर हमारे मुर्गा मुर्गी के लिए भी काम आता है इनकी जो बॉडी में जो पानी कम होता है गर्मी में इसलिए ज़्यादा पानी पीते अगर ये इलेक्ट्रा पॉटर का पानी पीएंगे तो अल्हें दूलिल्ला बहुत अच्छे से रहेंगे और इनको पानी की कमी नहीं होगी और गर्मी से जो इनको नुकसान होना है वो नुकसान इनको नहीं होगा फ्रेंड तो इसलिए मैंने इलेक्ट्रा पॉटर जो के हर मेडिकल में अवेलेबल होता है मेडिकल बोले तो मिन्स एनिमल्स का मेडिकल नहीं है जहां पर इंसान की दवा मिलती है उधर भी मिल जाएगा और आपकी किराने श्टोर पे भी अवेलेबल होता है हमें साम तो आप ये भी दे सकते हो जिनके एदर धही नजजी के धही भी दे सकते हो 20 उर्पय में आप 10 लिटर पानी में मिलाओ जबके इंसान को एक लिटर पान पानी में भी हम चावे तो मिला के दे सकते हैं मेक अप कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है आप चाहो तो अगर आपको 20 उर्पया भी महेंगा पड़ता है तो आप एक दिन आड़ करके भी दे सकते हो क्यूंकि याद रखो शौक बड़ी चीज होती है शौक के लिए आद क्यूंकि यह मौसम के इसाब से ही मैनेजमेंट इनको करना पड़ता है तभी यह अपने बॉड़ी का टंपरेशर मेंटेन कर बाते हैं और यह उस समय बीमार नहीं होते हैं और अच्छे से रहते हैं और हमको भी एक अच्छी फिलिंग होती है कि हमारे इतने महेंगा जो अच्छे से हैं तो द्यान रखे फ्रेंट यह जो पॉडर है इलेक्टर पॉडर है आपको लेना है मेडिकल में आपको मिल जाएगा और डिंकर में मिला दो या फिर आपके पास जैसा भी आप पानी की वेबस्ता रखते हो कम से कम अगर मुर्गा मुर्गी को पिलाना है या किसी अन्य कभूतर को हड़ो कभूतर को या यह कभूतर को भी चलता है सारे कभूतर बकरा बकरी मुर्गी सभी के लिए अपको काम में आएगा ऐसा नहीं कि खाली मुर्गी के लिए क्यूंकि यह पॉडर अपने आप में एक बहुत अच्छा रिज़र्ट है और मैं इसको इस्तमाल करता हूँ कभी धही कभी यह कभी धही कभी यह क्यूंकि मैंने जब कल कमेंट्स पड़ा मेरे वाट्साप पर तो मुझे अच्छा लगा तो मैंने बला चलो आज क्यों ना मैं पॉटर का इनको वीडियो बना के बता दू ताकि इनको रहात हो गए और म स्विर्मी के लिए खास करके होता है और I can play जाता और की सबको बता देता हूं कि जब आपका मुर्गा मुर्गी को हारे है रहा है ट्रेन में सफर करके आ रहा है कहींC आपने पर्चेस किया और वो उस्तेम से आ रहा है तो आप उसको पहला पानी इलेक्ट्रा पॉडर का पिलाव गेला तो उसके बॉडी की जितनी भी ठकान जितनी भी वह ट्रैवेल्स करके आ रहा है और उनकी बॉडी में ठकान होती है और जो पानी कमी होती है वह इलेक्ट्रा पॉडर दूर कर देता है इसलिए तो फ्रेंड इलेक्ट्रा पॉडर ले लो और वीडियो पूरा देखना ताकि आपको समझ में आवे फिर कोई मेरा भा कम नहीं है 20 रुपयर कम है आप चाहो तो इसको दो बार भी इस्तामाल कर सकते हो लेकिन आप एक ही टाम अगर पास लिटर पानी में डाल दो तो आपको दीन बर चलेगा यही पानी आप दूसरे दिन भी चला सकते हो ऐसा नहीं कि आपको फेकना है अगर आपका पानी रहूंगा दीरे दीरे आपको एक से वीडियो देता रहूंगा और बाकी आप लोगों की मरजी आप लोगों को जो इस्तामाल करना है मैं कोई पेशर नहीं डालता हूं कमेंट आया तो ही मैं वीडियो बना कि आप लोगों को बताता हूं ताकि आप लोगों तक मालूमात हो और आप लोग अपने मुर्गा मुर्गी बहुत अच्छे से पाल सके फ्रेंड, ठीक है, ओके फ्रेंड, एक जलक फॉर्म की हो जाए, फिर उसके बाद वीडियो को हम एंड करेंगे, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और कमेट जरू करना मेरे दोस्तों, अब लोग अपना ख्याल रखनाा, अवरा अपना ख्याल रखना, झालाव इस